Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है polycystic kidney disease. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर polycystic kidney disease क्या होता है? तो ये कंडीशन है जिसमें पर्सन को किडनी में मल्टीपल सिस्ट फॉर्मेशन होने लग जाती है। सिस्ट का फॉर्मेशन की वजह से किडनी का जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा एनलार्ज हो जाता है और धीरे-धीरे किडनी के जो फंक्शंस है वो लूज़ होने लग जाते हैं। सिस्ट एक तरीके का नॉन कैंसरस कंडीशन है और इस सिस्ट में ऐसा देखा जाता है कि एक सैक होता है जिसके अंदर फ्लूइड फिल्ड होता है और जितना इसका साइज़ बढ़ेगा उतना ही ज़्यादा ये किडनी को हार्म करता है। अब मैं आपको इसका सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को polycystic kidney disease हुआ है तो उसमें आपको क्या-क्या सिम्टम्स दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि पर्सन का जो ब्लड प्रेशर है वो हाई होने लग जाता है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को बैक पेन हो सकता है या फिर साइड पेन हो सकता है। ऐसे पर्सन को यूरिनेशन से रिलेटेड काफ़ी सारे इश्यूज़ होते हैं, जैसे कि इनके यूरिन में ब्लड आ सकता है। ऐसे पर्सन को फुलनेस की फीलिंग होती है एब्डोमेन में, इनको ब्लॉटिंग या फिर डिस्टेंशन फील होता है। किडनी का साइज़ एनलार्ज होने की वजह से ऐसे पर्सन का जो एब्डोमेन है वो आपको काफ़ी ज़्यादा लार्ज साइज़ का लगता है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को हेडेक हो सकता है, इन्हें किडनी स्टोन या फिर सीवियर केसेस में किडनी फेलियर जैसी कंप्लेन हो सकती है। ऐसे पर्सन को बार-बार यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है या फिर इन्हें किडनी इन्फेक्शंस भी हो सकते हैं। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को polycystic kidney disease होने का। तो ये एक जेनेटिक कंडीशन है। अगर आपकी फैमिली में किसी को ये कंडीशन हुई थी तो आपको होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब मैं आपको कुछ Homeopathic मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप प्लम्बम मैट थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप कैंथेरिस थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा बेलाडोना थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था polycystic kidney disease. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.